हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम पूजा है और आप मेरे YouTube channel knowledge just by click देख रहे हैं। सो, जो हम EVS की सीरीज़ कर रहे हैं उस पर आज हम चैप्टर थ्री पे हैं। Friends, today we will be having our EVS summary that will is chapter three. So basically ये पीआरटी का जो पेपर वन आता है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो पेपर वन में आता है, CTET में भी आता है, यूपी टेट में भी आता है और जो सारे teaching exams हैं उनमें एनवायरनमेंट रिलेटेड जो टॉपिक्स होते हैं उसमें ये पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे प्लांट्स के बारे में, Special plants के बारे में। Special प्लांट जैसे pitcher plant, desert oak, croton और ये सब के बारे में। एक स्पेशल टाइप ऑफ कल्टीवेशन होती है जो बेसिकली नॉर्थ ईस्ट में होती है, उसके बारे में भी जानेंगे, उससे क्वेश्चंस भी आते हैं, Special फूड्स के बारे में और स्पेशल पेंटिंग के बारे में। ये सारे जो है नोट्स NCERT बेस्ड हैं और सारे teaching exams में पूछे जाते हैं एनवायरमेंटल सेक्शन में। तो होप ये आपकी, आपके यूज़ का होगा और इसका नोट्स बनाते चलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। As we discussed about special plants, the first plant is desert oak. Desert oak क्या है? डेजर्ट ओक एक प्लांट है जो ज़मीन में बहुत नीचे तक जाता है। डेजर्ट एक, एक ओक एक प्लांट है जो, जिसकी जड़ें बेसिकली ज़मीन में बहुत नीचे तक जाती हैं जब तक उसे पानी ना मिल जाए। उस पानी तक पहुंचने के लिए आप इमेजिन करिए कि जो है तीस पेड़ों को एक के ऊपर एक अगर रखा जाए तो उतना जो है इसको वो नीचे तक जा सकता है, जाता है। तो और इसका जो ट्रंक होता है इसमें जो है पानी स्टोर हो जाता है। इसका जो ट्रंक होता है इसमें पानी स्टोर हो जाता है और बहुत कम पत्तियाँ होती हैं। देखिए जहाँ गर्म जगह है, जो डेजर्ट एरिया है या बहुत गर्म जगह है, वहाँ पे कम पत्तियाँ इसलिए होती हैं ताकि पानी जो है पत्तियों के थ्रू जल्दी इवेपोरेट नहीं हो जाए। तो अपने जो है जगह के हिसाब से पेड़ पौधे अपने आप को बदल लेते हैं। तो बेसिकली आइए देखते हैं क्या है। Goes deep till what it reaches water, वो उतने नीचे तक जाता है जहाँ तक पानी उसे ना मिल जाए। Roots are as long as thirty trees one by one, उसके रूट्स उतने लंबे होते हैं जितना thirty trees one by one के। Water is stored in the tree trunk, जैसा मैंने बताया कि उसका पानी उसके तनों में जो ट्रंक जो होता है उसके स्टेम में रहता है। लीव्स बहुत छोटी छोटी पत्तियां होती हैं। फाउंड इन ऑस्ट्रेलिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ही बेसिकली पूछता है कि डेजर्ट ओक कहाँ पाया जाता है। Okay, local people know about this, make thin cut, put pipe into trunk of a tree and drink it. वो क्या करते हैं, जो लोकल लोग हैं वो क्या करते हैं, एक छोटा सा कट लगाते हैं और पाइप डाल के ये पी लेते हैं, क्योंकि उनको जानकारी होती है कि इसमें जो है पानी स्टोर्ड होगा।
ओके, आप इसको नोट्स बनाते चलना चाहें तो उसको नोट्स बना के चल सकते हैं। सेकेंड है नेप्थलीज या पिचर प्लांट। जैसे ही इसके नाम से पता चलता है नेप्थलीज और अ पिचर प्लांट इस पिचर मतलब जग जैसा या सुराही जैसा। तो ये जो पिचर प्लांट होता है इसका लुक भी सुराही जैसा होता है और इस पे जो है मुंह पे जो है पत्ती होती है और ये इंसेक्ट अपनी नीड को पूरी करने के लिए जो प्लांट प्रोडक्ट्स है उसको नहीं मिलती है, उसके लिए जो है चूहे, मेंढक ये सारे जानवर खाता है। So pitcher plant traps and eats frog, insect and even mices. Okay, तो ये क्या क्या खा सकता है? मेंढक खाता है, इंसेक्ट्स खाता है और चूहे भी खा सकता है। फाउंड इन ऑस्ट्रेलिया, ये कहाँ पाया जाता है? तो हमने देखा कि डेजर्ट ओक भी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और नेप्थलीज भी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इंडिया में ये कहाँ पाया जाता है? और इंडिया में ये मेघालय में पाया जाता है और नेप्थलीज जो है ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया में पाया जाता है। ठीक है, pitcher plants, pitcher like shape, mouth covered with leaf. उसका जो शेप होता है वो सुराही या मटके जैसा होता है और जो है वो जो है पत्ती से ढका होता है। Special smell to attract insect. जो ये जो पिचर प्लांट होता है इसमें एक अलग सी स्मेल आती है ताकि इंसेक्ट्स उसकी तरफ खींचे चले आए और उसके ट्रैप में फंस जाएं। तो ये था पिचर प्लांट के बारे में। एग्ज़ाम में इससे भी क्वेश्चंस आते हैं। ये पूछ सकता है कि वो कहाँ पाए जाते हैं और what do they ईट और ऐसे रिलेटेड क्वेश्चंस। जब हम टेस्ट की सीरीज़ करेंगे फ्रेंड्स तो हम ये सारे क्वेश्चंस लेके चलेंगे जो सिर्फ एग्ज़ाम में आए हैं, किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, ताकि आपका जो है क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व होता रहे और हमारा लेसन भी रिवाइज होता रहे। क्रॉम्पटन प्लांट, क्रॉम्पटन प्लांट क्या होता है कि ये प्लांट बेसिकली फार्मर यूज़ करते हैं। इसकी स्पेशलिटी होती है कि जब ज़मीन में पानी कम होने लगता है तो ये इसकी पत्तियाँ सूखने लगती हैं, तो ये शो करने लगता है कि ये जो है उस जगह में पानी कम है। तो अगर उस, उस पे वो पेड़ सूख रहा है तो मतलब बाकी पेड़ों को भी पानी कम मिल रहा होगा, ये समझते हुए किसान जो है अपनी खेती को बचा सकते हैं सूखने से। तो आइए देखते हैं। क्रॉम्पटन प्लांट, क्रॉम्पटन प्लांट क्या है? बिकम्स ड्राई व्हेन सैंड और सॉयल, जब लैंड जो है ड्राई होने लगता है तब क्रॉम्पटन प्लांट यूज़ होता है। Signal to farmers that water need to be given, ये जो है सिग्नल होता है फार्मर को कि अब पेड़ों को पानी चाहिए। So if the water is less, Crompton plant becomes dry, so it's signal to the farmers that the water to be need to be given. तो ये बेसिकली वही बोल रहा है, ऊपर की बातें बताया है, जैसा मैंने कहा कि सिग्नल है, ये सिग्नल है फार्मर्स को कि जो है ज़मीन में पानी कम है। Example of Crompton plant is planted with millet plant. अब मिलेट प्लांट के साथ क्रॉम्पटन प्लांट को डाला जाता है कि अगर वो सूखेगा मतलब मिलेट को भी पानी नहीं मिल रहा है, ठीक है।
सो ये जो है अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर को चेक करता है। मूविंग नेक्स्ट, ये तीन प्लान्स के बारे में थे और इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं घुमा फिरा करके एग्जाम में। आ, कभी आपको जो है करेक्ट आंसर मैच करना होगा या आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा या आपको ऑप्शन दे देगा, उसमें से आपको आंसर करना पड़ेगा। Moving next, jhum farming. Jhum farming या Jhoom cultivation क्या होती है? Jhum cultivation basically north east में इंडिया के किया जाता है। यहाँ पे जो है फर्टिलाइज़र्स या पेस्टिसाइड नहीं यूज़ किया जाता है। ज़मीन की जो है उपजाऊपन को बढ़ाने के लिए वो जो खेती के जो रिमेन्स होते हैं उसी को जो है जला के वहीं ज़मीन में छोड़ देते हैं। उससे क्या होता है कि कुछ साल वहीं छोड़ देते हैं, वहाँ फार्मिंग नहीं करते हैं, तो वहाँ जो है मिट्टी जो है उपजाऊ हो जाती है और बहुत ज़्यादा खोदते नहीं हैं या फिर जो है उसको बैल से जो है जोतते नहीं हैं, बस खुरपी से थोड़ा बहुत मिट्टी को हल्का सा खोद देते हैं। तो आइए इसके बारे में डिटेल स्टडी करते हैं। Jhum farming is a special way of farming in which after cutting one crop the land is left for some years. ये जो है वहाँ पे जो है जैसे हम किसी प्लांट एक्स प्लांट की एक्स लैंड की उन्होंने जो है आ, खेती की, तो वहाँ जो भी उसके रिमेन्स होंगे उसको वो वहीं काट के वहीं छोड़ देते हैं कुछ साल के लिए। Nothing is grown, the woods and bamboos are not pulled out. मतलब न, उस वहाँ पे कुछ उगा, उगाया नहीं जाता है, वहाँ पे जो उसकी लकड़ियाँ बची होती हैं उसको वहीं छोड़ देते हैं। The farm farming is cut and burn and the ashes make the land fertile. इसको जो है स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन भी कहते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन क्या है। तो हमेशा याद रखिए कि स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन भी, स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन का भी मतलब ये है कि वहीं पे वो काट के उस चीज़ को उसी ज़मीन में जला देते हैं। जलाने से क्या होता है कि उसकी गुणवत्ता बढ़ जाती है। और when the land is ready for farming, कुछ साल बाद जब ज़मीन वहाँ पे खेती करने के लिए रेडी हो जाती है तो lightly dug and not ploughed, मतलब कि हल्का सा उसकी खुदाई करके उसमें खेती लगा दी जाती है। In one farm different type of crops like maize, vegetable, rice are grown. एक ही ज़मीन में जो है, एक ही फार्म में दो तीन मल्टीपल फार्मिंग की जाती है। जैसे कि सब्जियों के साथ मेज़ लगा दिया या फिर कुछ और लगा दिया उसमें। Weeds and unwanted plants are cut and left to make the soil fertile. जो है वीड्स जो होते हैं, वीड्स जो होते हैं, वीड्स जो होते हैं जो पौधों, देखिए वीड्स और अनवांटेड प्लांट्स को हटाना बहुत ज़रूरी है, जो एक्स्ट्रा घास होती है, क्योंकि वो जो है जो भी ज़मीन में जो भी क्या कहते हैं कि जो भी उसकी जो क्वालिटी है वो उसको ले रहे हैं, पानी है, मिनरल्स है, पोटैश जो भी है वो ले रहे हैं उसको, तो प्लांट को बढ़ने का मौका नहीं मिलेगा, उसको जगह नहीं मिलेगी। इसलिए ये सारी चीज़ों को हटाया जाता है लेकिन इसको वहीं छोड़ दिया जाता है। नो फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स आर यूज, फर्टिलाइज़र या पेस्टिसाइड नहीं यूज़ होता है। Farming done in north east, basically Mizoram. तो बेसिकली ये जो है फार्मिंग नॉर्थ ईस्ट में की जाती है और मिजोरम में। तो ये एक तरह की बहुत ऑर्गेनिक फार्मिंग है। फ्रेंड्स, ये डिटेल नोट्स हैं, आप इस नोट्स को लिख लीजिए या कॉपी कर लीजिए। और मैं ये होप कर रही हूँ कि आप एक ईवीएस की कॉपी बना के चल रहे होंगे जिसमें आप नोट्स लेते चल रहे होंगे, ताकि जब एग्ज़ाम आए तो आप तैयार रहें, या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको कहीं सेव कर लीजिए या ओकेजनली इसको देखते रहिए, ताकि आपका रिविज़न तो हो जाएगा और टेस्ट भी आगे करने को मिलेगा। लेकिन ये आप करते चलिए, ये आप जो है नोट करते चलिए, क्योंकि डिफरेंस बहुत माइनर है, तो उस टाइम आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि आपका आंसर क्या है। अब आते हैं Special foods के बारे में। अलग-अलग जगह के लिए जगह पे अलग-अलग खाना खाया जाता है। एग्ज़ाम में आपको फाइंड द रॉन्ग ऑप्शन मिल सकता है या मैच दे सकता है कि आप मैच करिए कहाँ का खाना कहाँ से है। डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, इन ऑप्शंस रहेंगे और आपको चूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो हांगकांग के लोग क्या खाते हैं? हांगकांग के लोग सांप खाते हैं, स्नेक खाते हैं। कश्मीर के लोग क्या खाते हैं? कश्मीर के लोग फ़िश इन मस्टर्ड ऑयल खाते हैं। गोवा के लोग क्या खाते हैं? Fish in coconut oil, fish in coconut oil खाते हैं। ठीक है, तो, तो ये हमेशा याद रखिए कि कश्मीर के लोग मस्टर्ड ऑयल में खाते हैं फ़िश और गोवा के लोग कोकोनट ऑयल में खाते हैं। केरला के लोग टैपरियोका खाते हैं। टैपरियोका मतलब होता है साबूदाना। तो वहाँ पे साबूदाना की खीर, साबूदाना की जो है पकौड़े, साबूदाना की खिचड़ी, ये सब बनाई जाती है। महाराष्ट्र में क्या होता है? महाराष्ट्र में एक डिश होता है जिसको कहते हैं पूरन पोली। पूरन पोली क्या है कि दाल होती है, चने की दाल होती है और गुड़ होता है, उसको पका के उसको स्टफ़ करके जो है रोटी में बनाया जाता है, तो उसको पूरन पोली कहा जाता है। एक और डिश है उंधिया। उंधिया क्या है? स्ट्यू है। स्ट्यू है मतलब एक तरह की खिचड़ी है जो मिलेट से बनी हुई होती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था, आप इसका फ़ोटो लेना चाहें तो ले लीजिए, नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिए। हम आगे बढ़ेंगे। Madhubani painting. Madhubani painting क्या है? Madhubani painting जो है बिहार की एक पेंटिंग है। मैंने इसकी इमेज नहीं लगाई है क्योंकि मुझे मिली नहीं, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि मुझे अगर इसकी फ़ोटो मिल जाए तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूँ। Madhubani painting जो है बिहार की पेंटिंग है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि Madhubani painting, मधुबनी एक जगह है बिहार में, उसके नाम पे ये पेंटिंग पड़ी है। तो Madhubani painting बेसिकली बिहार से रिलेटेड है। Named as Madhubani after a place in Madhubani. जैसा मैंने कहा कि ये जो है मधुबनी एक पेंटिंग जो है एक जगह के नाम पे है। It is an old folk of folk art है। ये एक तरह की बहुत पुरानी कला है जो वहाँ के लोगों ने अभी तक बचा के रखी है और बहुत ही पॉपुलराइज है। ये देश विदेश में जानी जाती है Madhubani painting. At times of festivals and happy occasions walls are painted with Madhubani painting. उनके यहाँ जब कोई खुशी का मौका होता था या कोई फंक्शन होता था तो वो क्या करते थे, कि Madhubani painting अपनी दीवारों को पेंट करने के लिए उस पर Madhubani painting बनाए जा, बनाते थे। The paste is made up of rice. अब ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि Madhubani painting में जो फैब्रिक यूज़, मतलब जो इंग्रेडिएंट इनपुट यूज़ होता है वो क्या होता है, वो चावल का आटा होता है, वो चावल से बना होता है और उस चावल को, पीसे हुए चावल को जो है कलर देने के लिए या तो हल्दी यूज़ होती है या इंडिगो यूज़ होता है या पेड़ और पत्तियों के को यूज़ किया जाता है रंग बनाने के लिए, ठीक है। अब Madhubani painting आप देखेंगे कि ऐसे शेप्स में बेसिकली होती है, जो है इससे जो है इंसान, चिड़िया, वो अलग-अलग चीज़ों को डिपिक्ट करते हैं उन आप, और आप देख के भी समझ जाएंगे कि वो जो है ये किस जानवर या चिड़िया के बारे में बताना चाह रहे हैं। तो Madhubani painting shows human, animals, birds, trees and flowers. Madhubani painting जो है इंसान, चिड़िया, पेड़ पौधे, मतलब नेचुरल चीज़, तो ये नेचुरल पेंटिंग है, नेचुरल इंग्रेडिएंट है और नेचुरल इमेज पोर्ट्रे करती है, ठीक है। तो ये याद रखिए कि जो है Madhubani painting बिहार में बनी है, ये नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनी होती है और ये इंसान, जानवर, चिड़िया, फ्लावर डिपिक्ट करती है, ठीक है। तो ये था Madhubani painting के बारे में। फ्रेंड्स, होप मेरी लैंग्वेज इजी होगी। मेरी लैंग्वेज इंग्लिश हिंदी दोनों में रहती है कि ये दोनों तरह के लोगों तक पहुंच सके और ये फार ऑफ बहुत ही ईजी लैंग्वेज में है और सारी चीज़ें डिटेल भी लिखी हुई हैं ताकि आप सुन भी रहे हैं, उसके पॉइंट्स भी देख रहे हैं और उसको लिख भी रहे हैं। तो मैं आशा करती हूँ कि मेरी, मेरा सब जो है सजेशन कोई भी रहे तो आप मुझे बताइए और आशा करती हूँ कि चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। देखिए, अपना एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आपको जो है आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए चीज़ों के बारे में और आपका डिटर्मिनेशन होना चाहिए। हर दिन पढ़ाई करिए, ये एक घंटा ही पढ़िए लेकिन हर दिन पढ़िए। ये मत सोचिए कि एग्ज़ाम नहीं आ रहा है तो हम नहीं पढ़ेंगे। एग्ज़ाम जब आ जाएगा तो आपको पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा, फिर आपको सिर्फ रिवीजन का टाइम रह जाएगा। जो लोग हार्ड वर्क करते हैं और जिनको लगन होती है एग्ज़ाम निकालने की, ये सोचिए कि इस बार ही आपके लिए ही एक सीट बनी है और आप इसको निकाल लेंगे। उन लोगों को जो है कोई नहीं रोक सकता एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए, ठीक है। So friends, thank you so much और आप सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जो है नेक्स्ट कमिंग वीडियोज़ हो वो आपको मिलता रहे। Thank you, keep learning.